परमश्रद्धेय महंत गुरुवर्य श्री रामगिरी जी महाराज इस वर्ग को देखने के लिए देश के अन्यान्य भागों से यहाँ पर उपस्थित हमारे प्रमुख अतिथी गण माननिय सर्वाधिकारी जी माननिय विदर्व प्रांत संगचालक जी माननिय नागपुर महानगर के संगचालक जी उपस्थित अन्या अधिकारी गण आत्मिय स्वयमसेवक बंदू उपस्थित नागरिक सज्जनेवं माता भगेगी इस स्वर्ग के समापन के कार्यक्रम को प्रती वर्ष हम लोग देखते हैं इस बार विशेश योग बना है आज पाचवे गुरु महाराज सद्गुरु श्री अरजुन देवजी महाराज का शहीदी दिवस है उनको बहुत प्रताडनाय कष्ट देकर शहीद किया गया धर्म के लिए वो हस्ते हस्ते शहीद हो गए कल भी महाराणा प्रताब की जयनती थी और भगवान बिर्सा मुंडा का निर्वान दिन था महापुर्षों की ये स्मरण जिन दिनों हमें हो सकते हैं उन दिनों पर यहाँ पर देशीत में अपने आपको योग्य बनाने की साधना करने वालों का उपक्रम देखना और उनके साथ कुछ राष्ट्र के विचार में सहयोगी होना ये मैं मानता हूं हमारे लिए अत्यन तो शुभ्योग है क्योंकि बाहर तो वातावरण दूसरा है चुनाव संपन्न हुए उसके परिणाम भी आए कल सरकार भी बन गई ये सब हो गया लेकिन उसकी चर्चा अभी तक चलती है जो हुआ वो क्यों हुआ कैसे हुआ क्या हुआ ये अपने देश के प्रजात आंतरिक तंतर में प्रती पाच वर्षों होने वाली घटना है होती है उसके अपने नियम है डायनेमिक से उसके अनुसार होता है अपने देश के संचालन के लिए कुछ निर्दारन करने वाला उप्रसंग है महतोपुर्ण है लेकिन हम चर्विच्चरवन करते रहें इतना महतोपुर्ण क्यों है समाज ने अपना मत दे दिया उसके अनुसार सब होगा क्यों कैसे इसमें संग के हम लोग नहीं पढ़ते हैं हम अपना कर्तव्य करते रहते हैं लोकमत परिशकार का प्रती वर्ष करते हैं प्रती चुनाओं में करते हैं इस बार भी किया है बाकि क्यों हुआ क्या हुआ इस चर्चा में पढ़ते नहीं क्योंकि आज ही कल ही अधर्णिय सत्यप्रकाश महाराज जी ने हमको एक वच्चन बताया कबीर जी का सार रूप में हम लोग उस प्रकार से विचार करते हुए इन सब बातों को देखते निर्बंधा बंधा रहे बंधा निर्बंधा होई कर्म करे करता नहीं दास कहाए सोई जो सेवा करता है जो वास्तविक सेवक है जिसको वास्तविक सेवक कहा जा सकता है उसको कोई मर्यादा रही कि वो मर्यादा से चलता है काम करते सब लोग है लेकिन कार्य करते समय मर्यादा का पालन करते हुए उसको करना जैसा तथागत ने कहा है कुसलस्थ उपसंपदा अपनी आजीवी का पेड़ भरने का काम सबको लगाई है करना ही चाहिए अपने शरीर को भुका नहीं रखना है परन्तु करते समय कुसलस्थ उपसंपदा है कुसल पुर्वक यानि उपजीवी का के कार्य में उत्कृष्टता जैसे उस शब्द से निर्दिशोत होती है वैसे ही वो कार्य करते समय दूसरों को धक्का नहीं लगना चाहिए यह मर्यादा भी उसमें नहीं ही तो ऐसी मर्यादा रखके हम लोग काम करते हैं काम करने वाला उस मर्यादा का ध्यान रखता है वो मर्यादा ही अपना धर्म है वो मर्यादा ही अपनी संस्कृति है जो माराजी ने अभी बहुत मारमिक कथाओं से थोड़े में बताई पूरी बताई उस मर्यादा का पालन करके जो चलता है वो कर्म करता है लेकिन कर्मों में लिप्त नहीं होता उसमें अहंकार नहीं आता कि मैंने किया और वही सेवक कहलाने का अधिकारी देता है यह उकतिकल जब उन्होंने सुनाइं तो मेरे मन में आया कि अपना विचार क्या है संग कैसे चलता है उसको बताने का दूसरा कौन सा उपाय सरहल उपाय में यही है चार पंक्तियों में संग की उरुत्ति में आती है क्योंकि इन बातों में उल्जे रहेंगे तो काम रहें जाएंगे और चुनाव प्रचार की या चुनाव में जो होता है उसकी बात ऐसी है वास्तव में तो प्रजात अंतर की अनिवार या आवश्चक प्रकृणिया है और उसमें दो पक्षर रहते हैं इसलिए परदा रहती है तो दूसरे को पीछे करने का स्वयम को आगे बढ़ाने का काम होता ही है होना ही चाहिए कि परंतु उसमें भी एक मर्याद आ है कि असत्य का उप्योग नहीं करना चुने क्यों जा रहे लोग संसत में जाएंगे बैट कर उपने देश को चलाएंगे सहमती बनाकर चलाएंगे हमारे आतो परंपरा सहमती बनाकर चलने की है समानो मंत्रस समिति समानी समानममनस सहचित्थ मेशाम इस सहचित्त पर विनोबा भावे जी की टिपणी है और वो कहते है कि रुगवेत कारों को मानवी मन का कितना ज्ञान था ये समझ में आता है सब जगह उन्होंने समा कहा है समानों मंत्रह समिति समानी समानम मना लेकिन चित्त के बारे में सम नहीं कहा क्योंकि प्रत्यक व्यक्ति का चित्त मानस अलग-अलग होता ही है और इसलिए सो प्रतिशक मतों का मिलान होना सम्भव नहीं है लेकिन जब समाज में लोग अपना चित्ता अलग-अलग होने के बाद भी हमको साथ ही चलना है ऐसा निष्चे करते हैं तो सहचित्ता बन जाता है वास्तों में संसत क्यों है उसमें दो पक्ष क्यों है इसलिए है कि दोनों पहलू उजाग रो किसी भी सिक्के के दो पहलू रहते हैं ऐसी किसी भी प्रश्टन के दो पहलू रहते हैं एक पक्ष एक पहलू का विचार करता है तो दूसरे पक्ष ने दूसरा पहलू उजागर करना है ताकि जो होना है वो पूर्ण अतहा ठीक हो सहमती बने इसलिए सौंसत बनती है लेकिन ऐसी सहमती बनना स्परधा करके आये लोगों में थोड़ा कठिन भी रहता है और इसलिए हम बहुमती का आसरा लेते हैं उसके लिए स्परधा खलती है इस परधा कोई आपस का युद्ध तो है नहीं कि जिस प्रकार ये बाते हुई जिस प्रकार एक दूसरे को लताड़ना हुआ जिस प्रकार प्रचार के दोरान हमारे करने से समाद में मनमुटाव बढ़ेगा दो गट बटेंगे आपस में शंका संशे उत्पन होगा इसका भी ख्याल नहीं रखा गया और विनाकारण संगल जैसे संगतरों को भी उसमें खीचा गया कि टेक्णोलोजी का सहरा अ करकरके असत्य बाते परसी गई नितांता Tisak क्या शास्त्र का विध्यान का विध्या का यह उपयोग है सज्जन विध्या का यह उपयोग नहीं करते विध्या विवाद आया यह खलस्य ऐसा कहा है विध्या विवाद आया धनम्मद आया शक्तिफ परेशाम परपीडन आया खलस्य सादोह विपरीत मेतत ज्ञानाय दानाय आदुनिक विद्या टेक्न लोजी का उपयोग असत्य परोस्ति के लिए किया गया कि ऐसे से डेश कैसे चलिगा भाई आखेर सब को देशे चला मैं न दो पक्षा है विरोधी पक्षा कहते हैं मैं प्रतिपक्षा कहता हूं वो विरोधी नहीं है उसको विरोधी मादना भी नहीं चाहिए वो प्रतिपक्षा है वो एक पहलू उजागर कर रहा है उसका भी विचार होना चाहिए ऐसा जब चलना है तो चुनाव लड़ने में भी एक मर्यादा होती है उस मर्यादा का पालन नहीं हुआ क्योंकि उसका पालन होना इसलिए आवश्चक है कि हमारे देश के सामने चुनोतिया समाप्त नहीं हुई अब सरकार बन गई वही सरकार फिर से आ गई इंडिये अब यह ठीक है पिछले दस वर्षों में बहुत कुछ अच्छा हुआ है आधिक हमारी स्थिती आधुनिक दुनिया जिन मानकों को मानती है जिसके अधार पर आर्फिक की स्थिती का मापन करती है उनको लगाए तो हमारी आर्फिक स्थिती बहुत अच्छी हो रही सामरिक स्थिती हमारी दिश्चित रूप से पहले से अधिक अच्छी है दुनिया भर में हमारे जैश की प्रतिष्ठा बढ़ी है कलाज शेत्र में, कृडा क्षेत्र में, ज्ञान विज्ञान के खेत्र में साउस्कृति के एक्षेत्र में, हम सब लोग विश्व के सामने आगे बढ़ रहे हैं हमको धिरे-धिरे मानना विश्व के प्रगत देशों ने भी शुरू किया है लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि हम चुनोतियों से मुक्त हुए अभी उन बातों से मुक्त होकर जो चुनाव के आवेश में अतिरेक हो गया उससे मुक्त होकर हमको आने वाली बातों का विचार करना है समस्याओं से रहात लेनी है अभी हम बैठे है गरमी लग रही अभी तो ठंडा हो गया लेकिन कुछ दिन पहले कितनी गर्मी थी इस वर्ष हर वर्ष से बहुत अधिक गर्मी हुए और सर्वत्र हुई हिल स्टेशन सुमें भी हुई बंगलूरू जैसे महानगर में जलका संकट आ गया हिमालयों किमालय के ग्रीश हिमनदियों के पिगलने के बारे में तरदरी की बाते छप रही है कि पर्यावरण का सारी दुनिया पर संकट है भारत जो संसकारों से ही पर्यावरण का मित्र बनकर चलता है कृतजनेता पुर्वक नदियों को वुरुक्षों को पहाडों को पशुओं को पक्षियों को पूझता है उनके साथ अपना संबन्द मानता है वहां भी यह संकट खड़ा हुआ है क्योंकि विकासपत की दुरुष्टी अधुरी है उसको बदलना होगा सबको बदलना होगा लेकिन जिसके पास यह दुरुष्टी पहले से है वो भारत अपने आपको कैसे बदलता है यह देखकर दुनिया उसका आनुकरण करने वाली है तो हमको अपना स्व के आधार पर एक विकासपत ठीक से बना रहा है अबी उस्व का विचार करके भी बहुत सी बाते हो रही है लेकिन हमको मूल से विचार करके दुरुष्टिकत सारी बाते बदलके करना पड़ेगा ज्ञान विज्ञान का जो आधुनिक सारा प्रवास और प्रयास है उसको भी ध्यान में रखकर हमारे परंपरा का ज्यान जो काल सुसंगत है उसको साथ लेकर दुरुष्टि वो रखकर कि वसुधहिवा कुटुम भकम और सुरुष्टी अपनी माता है हम सुरुष्टी के विजयता नहीं है हम सुरुष्टी के अंग है वो माता है उसका दोहन करना है उसका पोशन होना चाहिए इस पर ध्यान देना है उस धंग से विकास की रीती उस धंग से अपने विकास के प् अब एक साल से मनिपूर शांती की राहा देख रहा है उसके पहले दस साल शांतर रहा है पुराना गन कल्चर समाप तो हो गया ऐसा लगा और अचानक जो कलह वहाँ पर उपज गया या उपज आया गया उसकी आगल में अभी तक जल रहा है तरही तरही कर रहा है कौन उस पर जान देगा कि प्राथमिक्ता दे के उसका विचार करना यह करता भी है कि समाज में कितनी बाते आ रहे हैं कि भले घर की महिला है कि शराब पिकर कार चलाती है और नीचे लोगों को रोंद दीती है कहां हमारे संसकार कहा गए हमारी संसकृति कहां है जो संसकृति अभी तक दुरजेयस ही बनी है अभी भी उसको कोई नहीं जीच सकता लेकिन उस संसकृति के वाहत हम लोग उसकी परवा रखेंगे तभी इसलिए समाज में पीडी दरपीडी चलने वाले संपूर्ण सुरुष्टी की धारणा करने वाले धर्म के संस्कार जो संस्कृति हमको सिखाती है उस संस्कृति के पनपने का आगे की पीडी तक पहुँचने का प्रश्ण खड़ा हो गया है जिनों ने उसको त्याग दिया उनकी स्थिति दुनिया में अच्छी नहीं है भले ही भौतिक वैभव होगा परिवार टूट रहे हैं मन में अशान्ती है छोटे बच्चे बंदूक लेकर अपने विद्याले के सापाटियों को गोलियों से भून डालते ऐसी परिस्थितितिय आती है कि पिताहीन मातुर्तुव कितनी बाते है क्या हमको ऐसे बनना है क्या हमको अपना परिवार पैरा नहीं है क्या अपने हमारी सगे संबनी हमारे कुछ नहीं लगते उस संस्कूति के संरक्षन का प्रश्टन है उसके लिए समाज में बात करने वाले समाज में विभिन्न कारिकम करने वाले समाज का प्रबोधन करने वाले माध्यम सबको अपने उपर संयम का बंदन एक लाना पड़ेगा और वैसा वो बंदन लाए क्योंकि आज के तंत्र मे सरकार बहुत सी बाते देखती है उसके लिए भी सरकारों को प्रावधान करने पड़ेंगे बहुत काम करने पड़े है और ये काम केवल सरकारों को नहीं करने इनकी भी चर्चा हम करते हैं लेकिन केबल चर्चा करने से नहीं होता है इसके लिए समाज को सिद्ध होना चाहिए वास्तों में प्रजात अंत्र में तो समाज ही राजा को बनाता है और समाज ही अपने स्थिटी को बनाता है तो समाज ने अपने आपको खड़ा करना यह पहली बात आवश्यक होती है समाज परिवर्तन से विवस्थाओं का परिवर्तन होता है दुनिया में सरवत्र दुनिया का इतियाज देखिए यही हुआ है जब कोई परिवर्तन आया समाज में आया उसके कारण व्यवस्था में आया नेत्रुत्व खड़ा हुआ लेकिन नेत्रुत्व को समाज का प्रतिसाद मिलने के लिए समाज का परिवर्तन हुआ फ्रांसी सी राज्यकरांती में फ्रांस के गरीबों का असंतोष शिकर पर पहुच गया था इसलिए करांती की बात करने वालों के पीछे सारी जबता खड़ी हो गई यही रशिया में हुआ है यह खड़ा हो गया समाज में कि इससे छुटना है इससे बाहर आना है अब वहां यह संस्कृति नहीं है जिसका वरणन महात्मा ने किया हमारे संतों जी ने किया संयम की सत्य अहिंसा अस्तेया परिग्रव ब्रमचर्या यह हमारे पास है और इसलिए हमारे पास यहीं हुआ लेकिन उसकी जो अभिव्यक्ति थी वो अलग प्रकार्थी वो भारती अभिव्यक्ति थी दक्र बाबा साब आमबेड़कर कहते कि कोई बड़ा परिवर्तन होने के पहले समाज का एक बड़ा आध्यात्मिक जागरण होता है यह नियम है अपने देश में तो है यह श्वाजी महाराज के पहले सिकडो वर्ष संतों ने अध्यात्मिक जागरण किया भक्ति की बुनियात देकर सारे समाज को भेज मिटाकर वर्ण अभिमान विसर्ण लाय आती भूल गए वर्ण अभिमान और जाती ऐसा समाज खड़ा किया तो श्वाजी महाराज ने सरह चक का विच्चार रखा उसके पीछे सामान्य आदमी खड़ा हुआ अपना घर ग्रोस्ति समाल कर और उनके साथ लड़ता था इसलिए दुनिया की बलाढ़्य ताकते भी उसको पराजित नहीं कर सकते ये समाज के निर्माण का काम करना है इसमाज में एकात्मता चाहिए समाज में संसकार चाहिए अपने समाज में और विशेश बात है कि हमारा समाज विविधताओं से भरा हुआ समाज है और ये जानना वाला समाज है कि ये विविधता ये मिथ्या है कुछ दिन चलती है बाद में विविधता ने रिती, मूल में तो हम एक ही है, विविधता भी हमारी एकता का आविश्कार है, अभिव्यक्ती है और इसलिए उसको स्विकार करो, मिल जुल कर चलो, सब सही है, अपने अपने मत की शरद्धा पर पक्के रहो दूसरों के मत का उतना ही सम्मान करो, उनका भी मत सत्य ही है, स्विकार करो और मिल कर धर्म की रहा पर चलो, यह धर्म पूजा की बात नहीं कर रहा हूं सारी पूजाए अपने अपनी पूजा पर शरद्धा रखकर, बाकी पूजाओं को भी उतना सत्य मान कर सब लोगों ने मिलकर सब की धारणा करनी है, सब को जिलाना है, सुरुष्टी को भी जिलाना है, पूरे अस्थित्व के विचार से अपने जीवन को चलाना है, यह धर्म है, उस धर्म मार कर पर बढ़ते हैं, तो उन्नत ही होती है, हमारे जेस्पवान है, हुआ है, यह वर्म की आई जनता का, कि बहरत भूमी की प्रजाएशी है, अनेक दिवी द्योताओं की पूजा करती है, अनेक प्रकार के विती रवाज रखती है, अनेक भासाएं बोलती है, फिर भी मिल जूलकर चलती है, अतर्वय की रुचा भी प्रस जब इस रीती को हम भूल गए तब से हमारा पतन हुआ तब हमने अपने ही भाहियों को अस्पृष्ण कहकर दूर रखा कोई इसके पीछे न्याय नहीं है कोई शास्त्र और इसके पीछे नहीं है नहीं इसको वेदों का अधार है नो उपनीशुदों का अधार है यह तो स्वार्थी लोगों ने कि बुना हुआ जाले अथ्वा कुछ समय आया होगा जिसमें इसा चलना पड़ा होगा पता नहीं क्या था कि लेकिन वह कालब आई है और गलत है कि समाज में एकता चाहिए लेकिन अन्याय होता रहा है इसलिए आपस में दूरी है मन में अविश्वास है हजारों वर्षों का काम होने के कारण चिड़ भी है अपने देश में बाहर से आक्रमक आये आते समय अपना तत्वन्यान मी लेकर आये यहां के कुछ लोग विविद्ध कारणों से उनके विचारों के अनुयाई बन गए ठीक है अब वो लोग चले गए विचार उनके रह गए उसको मानने वाले रह गए है तो यही के विचार वहां के है तो यहां की परंपरा को उससे कोई फरक नहीं पड़ता बस एक बात है कि भारत के बाहर के विचारों में जो हम ही सही बाकी सब गलत है उसको छोड़ो मतांतरण वगरे नहीं करने की जुरुरत है सब मत सही है सब समान है तो फिर अपने मत पर ही रहना ठीक है दूसरों के मत का भी उतना ही सम्मान करो लेकिन बाहर से आये थे इनके मत इनका तत्वा देने वाले तो लड़ाई हुई संगर्चुवा संगर्चा का इतियास है बहुत गहन संगर्चु हुए बहुत कटु संगर्चु हुए उसकी यादे भूले नहीं है और उन यादों को भूले नहीं तो परिणाब देश तुट गया वो भी और इन दूरियों को और चोड़ा करता है लोग गहरे गाव है उसकी पीड़ा है अन्याय के प्रती जो चिड़ है उसके कारण अपने ही समाज के लोग रूठे हुए गुस्से में है मन में आशंका है दूरी है और इतिहास के कारण ये जो घाव हुए उसकी पीड़ा है इसलिए हम दूर है तो पास आना और एक होने का मार्ग क्या होगा मार्ग तो यही होगा कि उसको भूतकाल में जमा कर दो डर है तो दुर्बल मत बनो शक्ति संपन बनो डर नहीं रहेगा लेकिन शक्ति के साथ शील संपन बनो शील अपना अपने धर्म और संस्कृति से आता है जो सत्य के बाद अहिंसा को कहता है, सबके प्रतिसद्भावना को कहता है, सबके प्रतिसद्भावना को लेकर पुरानी बातों को भूल कर सबको अपनाना और हम एक दूसरे को अपना सके, इसलिए अपने को जो बदल अपने में करना है, अपने घर से उसका प्रारंब करना, स जो हमने ही तूर किये, उनको लेने के लिए ये जो जाती पाती की बात है, इट शुट गो आउट, लॉक स्टॉक एंड बैरल ऐसा, बाड़ा साब ने कहा है. आशन में तो जाती है, कार्यक्रमों में तो जाती है, मेरा आचरण और मेरे घर के आचरण में, उसके जगह समताध हिष्ठित वेवहार की प्रतिष्ठापना होनी चाहिए. कठीन होगा, लेकिन देश के लिए करना पड़ेगा. हजारों वर्षों से जो पाप हमने किया, उसके प्रक्षालन के लिए करना पड़ेगा. ऐसे ही आपस में मिलना जुलना है, भारत उद्भाव जो लोग है, उनसे मिलना आसाल है, क्योंकि एक ही बुनियाद है, वही यमनियम आत्मक आचरण का पुरुष्कार सर्वत्र है, और एक से सब निकला है, एकमसद विप्राः बहुधा वदंती, यही सब की शरद्दा है इसलिए वो तो संबन्द रखना, आना जाना, अभेद बरतना, रोटी, बेटी, सब प्रकार के विवार होने दो, लेकिन जो बाहर की विचारधारा आया, उनकी प्रकृतिया इसी थी, हम यही सही बाकी सब गलत, अब उसको ठीक करना पड़ेगा, क्योंकि वो अध्यात्मिक नहीं है, इन विचारधाराओं में, जो अध्यात्म है, उसको पकड़ना पड़ेगा, पेगंबर साब का इसलाम क्या है, सोचना पड़ेगा, इसा मसीय की इसायत क्या है, सोचना पड़ेगा, भगवान ने सब को बनाया है, भगवान की बनाई जो काईनात है, उसके प्रतिया अपनी भावना क्या होनी चाहिए, सोचना पड़ेगा, सो समझ के जो समय के प्रवा हमें विकृतिया आई है उसको हटा कर ये जानकर कि मत अलग हो सकते हैं तरीके अलग हो सकते हैं सब अलग हो सकता है हमको इस देश को अपना मान कर उसके साथ अपना भक्ति पूरुन संबंद स्थापित कर इस देश के पुत्र सब कुछ अपने भाई है यह जानकर विवार करना पड़ेगा और यह होना पड़ेगा तो उसके लिए आदत की आवश्चकता रही है जोंकि विचार तो अच्छे होते हैं मन को भी अच्छे लगते बुद्धी भी उनको मानने करती है लेकिन दशकों की शतकों की जो आदक है आदत है उसको सुधार्ने में समय लगता है उसको सुधार्न में समय लगता है और इसलिए उसके लिए रोज व्यायाम करनी की आवश्च सकता है वो व्यायाम ही संग की शाका है इसारी बाते संग की शाखा में होती है हसते खेलते होती है करने वालों को ध्यान में भी नहीं आता कि जो मैं कर रहा हूं उससे यह हो रहा है दस-बारा साल के बाद पीछे मुड़के उस समय के स्वहिम के चित्र को देखता है तो उसको लगता है कि मैं कितना बदल गया संग यही काम करता है संग इसी के लिए है यह करते हुए अपने विश्वक के सारे जीवन का आधार बनने वाले भारत को फिर से उस रूप में खड़ा करना यह करता भी है इसको करना है इसलिए यह तपस्या है और इसलिए हम इसारी बातों को करते अभी पाच बातों का आगरहम समाज के सामने रख रहे हैं स्वयम्स्योक अपने से प्रारंब करेंगे कर लिया उन्होंने शुरू होगा देरे देरे बनेंगे कि एक तो बात है सामाज एक समरस्ता का विवार अपने कार्यक्षेत्र में जितने प्रकार का समाज रहता है उन सब में अपने मित्रों और मित्र कुटुम्ब होने चाहिए अपने कुटुम्ब के और जहां अपनी शक्ती है कि समाज हमारे कहने से मान सकता है वहां मंदिर पानी स्मशान सबका एक होना चाहिए परियावरन के बारे में प्रयास करेंगे पानी बचाओ प्लास्किक खटाओ हरियाली पेड लगाओ अपना घर हरित घर बनाओ स्वा आधारित सारा व्यवहर हो स्वा आधारित जीवन के कलपना में उपभोग के लिए जीवन नहीं है समुरुद्धी चाहिए अयाशी नहीं चाहिए इसलिए लक्ष्मी जी की स्थुति हम करते इस्री सुक्त में तो उसमें जैसे धन्यम धनम बहु पुत्रलाबं मगरे कहा है वैसे नक्रोधो न लोभो न चमात्सर्यो न अशुभा मति ये भी कहा है नीती युक्त लक्ष्मी उसकी हम पुजा करते उपभोग में नहीं उसको दोड़ते उपभोग की रेस में हम नहीं दोड़ते हम संयम रखते हैं संयम ही तो उपभोग इस प्रमार विश्वास है इसलिए फिदूल खर्ची नहीं करना बहुत जादा तामज्याम की आवश्चक्ता नहीं साद्गी से रहना मितव्यईता से रहना आवश्चक्ता हैं सारी पूरी हो समाज है तो उसमें थोड़ा बहुत स्थानमान सबका रहता है उसके अनुसार अपना रहना सेना हो परन्तु अनावश्चक खर्चा नहीं करेंगे साथगी से रह सकते रहेंगे स्वा आधारित स्वा देशी का व्यवार यही है जो अपने घर में बन सकता है बाहर से नहीं लाना एक आध बार इत्वार को चले गए पिज़ा विज़ा खाने ठीक है लेकिन उनियम नहीं बनना चाहिए और जो अपने देश में बनता है वो बाहर से नहीं लाना और देश की नीती आइसी बने कि बाहर से लेना तो प्रता अंतराठी व्यापार है तो हम अपने शर्तों पर ले कोई हमको दबाए और उसके चलते हम ले ऐसा नहों को और अपने देश की व्यवस्था कानून सम्मिधान अनुशासन सारी बातों का पालन करना कि लाल बत्ती पर रुख जाना कि जहां कतार में खड़ा रहने वहां कतार में खड़ा रहना में लेकर तो राज्जसरकार सक केंद्र सर्कार सक कर भरन होता है समय पर करना कोई नियम तोड़ना नहीं कोई विवस्था तोड़नी नहीं अनुशाशन में रहना और यह सारा मैं और मेरा परिवार कर सकूद इसलिए हफ्ते में एक दिन अपने परिवार के साथ बैठना, अपनी परंपरा, कुलकी और देश की, उसकी संस्कृति, उसके मूल्य, उस पर आधारित वेवार इसका स्मरण करना, उनको अपने जीवन में परिश्रम के साथ प्रसंग आया तो प्राण देकर भी निभाने वाले अपन कुलके और अपने देश के पुर्वजोका स्मरण करना, और उसके अनुसार अपना घर है की नहीं, इसकी चर्चा करना और सहमती से जो तय होता है, वो लागू करना, घर के सब लोग एक बार बैठे, श्रद्दानुसार, सबता हमें एक बार भजन करे, श्रद्दानुसार क करे, घर में बनाए हुआ भोजन आनंद से करे, और तीन चार घटा गप्षप करके, इन सारी बातों की चर्चा करके, धीरे धीरे अपने घर का वातावरण सांस्कृतिक बनाए, जो हजारों वर्षों की शतकों की, दशकों की, युगों की, ऐसी अपनी परंपरा चली है, उस परंपरा की विश्व को आवश्चता है, हम उसको कालसुसंगत रीती से आधुनिक ज्ञान, विज्ञान और अपनी परंपरा दोनों का समन्वय करते हुए, चरितार्थ करेंगे, तो दुनिया को रहत मिलेगी, अपना देश भी अच्छा बनेगा, हमारा जीवन भी सु और पूरा समाज संग की शाखा में आये, ऐसा अगर है, इसलिए संग रखता है, वहाँ क्या-क्या होता है, कैसे कारिक्रम होते है, कौन से गीत होते है, कैसे सुभाशित होते है, ऐसे कारिक्रमों में से ये आपको देखने को मिलता है, परंतु दूर रहकर देखकर तो इसक मेसायों की बने स्वावागी बने इसकी आवश्च्रक्ता है यह संग के शाखा का कारिक्रम आपने देखा है लेकिन संग के स्वाइंसियों के अनेक टाम करते है नित्य चलने वाले छोटे बड़े सेवा कारिया और सेवा की गतिविदिया मिलाकर एक लाग बाविसजार से बनाकर हमको कुछ बाते छोड़नी पड़ती है गिनने की इतना वो कार्य बड़ा है जीवन का कोई क्षेत्र ऐसा नहीं जिसमें संग के स्वाइंसियों कोई मंच या कोई संगठन बनाकर सक्रिय नहीं उन सब में आप आ सकते हैं परन्तु यह जो रोज का व्यायाम है शरीर ले करतव यह समझ कर करें लेकिन बानकर भी निर्बंधा रहे काम करें लेकिन मैंने किया यह अहंकार न पाले तो हम इस देश की सच्ची सेवा कर रहे हैं इसा होगा और अपने देश को हम सब लोगों के सच्चे सेवा की आज आवश्यक्ता है और विश्व को भी आवश्यक्ता है भारत का वो जीवन धिय है पूरे विश्व की सेवा को करने लायक भारत को खड़ा करना है तो समाज को इस प्रकार बनना पड़ेगा समाज ऐसे बनेगा तो व्यवस्था है और व्यवस्था चलाने वाले लोग अपने आप उसके पीछे-पीछे चलकर ऐसा बनेंगे हमेशा बुनियाद से शुरू होता है बनाना केवल भगवान आधी कड़ समग पाया रहे पहले शिखर बाद में बुनियाद यह चमतकार केवल भगवान कर सकते हैं और भगवान दुनिया में कोई काम करते नहीं करवाते है बैठे बैठे सुदर्शन चक्र चला देते रावन मर जाता लेकिन मनुष्व रूप लिया इतने कष्ट सहन किये सुदूर जंगलों में जाकर ग्रामों में जाकर जागरुती की वो लोग साथ आये सामने रहकर लड़े तब रावन का बदुआ शमी पर रखे अपने शस्त्र उतार कर पांड़ धर्म युद्ध के लिए सिद्ध हो गए तब भगवान कृष्ण ने केवल सारथ्य किया चाहते तो दरोपदी के वस्तरहरन प्रसंगन में ही कवरों को बस्म कर देते लेकिन भगवान पहले शिखर बाद में बुनियाद ये चमतकार बहुत कम करते हैं भगवान की रीती ये है वो हमको बुद्धी देता है हमको स्वतन्रता देता है सांस्कारों के द्वारा शुद्ध बुद्धी के प्रकाश में काम करने का अउसर देता है हमारे काम करने प परन्तु उंगली तभी लगती जब हमारी लखड़ी लगेगी यही सरवत्र दुनिया के इतिहास में हुआ है यही अपने वहां होने होना चाहिए होने जा रहा है हमको उसका निवित्त बनके काम करना है और इसलिए संग के इस महा भियान में आप सबको आमंत्रित करता हुआ मैं थोड़ा लंबा हुआ भाशन आपने सुन लिया इसलिए आपका धन्यवाद करता हुआ मेरी चार शब्द समाप्त करता हुआ